राहुल गांधी के बयान पर वीर वीर सावरकर के परपोते रंजीत सावरकर ने जमकर हमला बोला। उन्होंने कहा कि राहुल सावरकर होते तो हमें शर्म से अपना मुंह छुपाना पड़ता। अच्छा है कि राहुल सावरकर नहीं है। वीर सावरकर देश के वीर थे और देश के लिए उन्होंने आजीवन कारावास की सजा सही थी और देश के लिए बड़ी कुर्बानी दी थी। रंजीत सावरकर ने महाराष्ट्र के सीएम UddhavThackeray से राहुल गांधी के खिलाफ कार्रवाई की मांग की है। तो अब वीर सावरकर को लेकर एक बार फिर से सियासत जो है वो गर्म हो गई है। हालांकि तीनों दलों के तरफ से साथ मिलकर सरकार बनाई गई, लेकिन अब जिस तरह से राहुल गांधी ने बयान दिया उसका विरोध यहां पर सीधे तौर पर शिवसेना ने जहां संजय राउत ने ट्वीट करके किया, तो वहीं अब वीर सावरकर के पोते की तरफ से ये मांग की गई है कि UddhavThackeray राहुल गांधी के खिलाफ कोई एक्शन ले। तो शिवसेना के सांसद संजय राउत ने पहले ही ये साफ किया कि दिल्ली जाकर राहुल गांधी को समझाया जाए कि आखिर सावरकर क्या थे और इस तरह से बयानबाजी करने से पहले दस बार सोचना चाहिए। इस तरह से संजय राउत ने सीधे तौर पर राहुल गांधी पर भी तंज कसा, लेकिन अब ट्वीट के जरिए भी उन्होंने एक बार फिर से यही चेताने की कोशिश हुई है। उन सावरकर का गुणगान करते हुए उन्होंने सीधे तौर पर राहुल गांधी पर निशाना साधा और अब राहुल गांधी के बयान पर वीर सावरकर के परपोते ने भी सवाल खड़ा किया है।